दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel online tech sikho में। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं किसान भाइयों के लिए बहुत ही buddy news। दोस्तों, हर किसान भाइयों का 2 लाख का कर्ज होगा माफ़। दोस्तों, कैसे होगा वो कर्ज माफ़ दोस्तों, और कब तक होगा कर्ज माफ़, दोस्तों मैं आपको बताऊंगा पूरी जानकारी। दोस्तों, video में एंड तक बने रहें, आपको मिलेगी पूरी जानकारी। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा दें। दोस्तों, video पसंद आए तो लाइक कर लें और शेयर कर लें। दोस्तों, हमारे देश में कोरोना वायरस की वजह से हमारे किसान भाइयों का भारी तादाद में नुकसान हुआ है। हमारे किसान भाई बहुत ही निराश हैं। दोस्तों, इसी को देखते हुए हमारे PM मोदी ने कर दिया है बहुत ही bada elaan। दोस्तों, हमारे PM मोदी ने बोला कि हमारे किसान भाई इस साल कोरोना वायरस की वजह से उन्हों फसलें जो हैं वो सारी बर्बाद हो गई थी। दोस्तों, कौन-कौन सी फसलें बर्बाद हुई दोस्तों, मैं ये भी आपको बताता चलूं। दोस्तों, फूलों की फसल हमारे यहाँ बहुत ही बड़ी तादाद में होती है, वो भी सारे फूल खेत में ही ख़राब हो गए थे। दोस्तों, सब्जियों की फसल हमारे देश में बहुत ही बड़ी तादाद में होती है। दोस्तों, वो भी सारी सब्जियों की फसल खेत में ही बर्बाद हो गई थी। दोस्तों, गेहूं की फसल जब तैयार थी, जब ही लॉकडाउन लगा था दोस्तों, तो किसान भाइयों खेत में नहीं गए, बारिश के कारण वो भी पूरी फसल गेहूं की भी बर्बाद हो गई थी। दोस्तों, इसी के चलते हुए हमारे किसान भाई काफ़ी कर्ज में डूबे हुए थे इस साल। दोस्तों, हाँ, सारे किसान भाई बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। तो हमारे केंद्र सरकार और राज्य सरकारों ने मिलकर किया बहुत ही बड़ा फैसला, हर किसान भाइयों का 2 लाख का कर्ज माफ़ करेगी सरकार। दोस्तों, 1 अगस्त से लेके 15 अगस्त तक दोस्तों ये प्रक्रिया चलेगी। दोस्तों, 1 अगस्त से फार्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे दोस्तों, और 15 अगस्त तक आपका कर्ज माफ़ कर दिया जाएगा। दोस्तों, आपने अगर किसी भी बैंक से अपने कर्जा लिया है तो दोस्तों अपनी बैंक में जाके उस पूरे कागज़ को अपना पूरा करके और बैंक मैनेजर को या किसी भी को देकर दोस्तों अपना कर्ज माफ़ कराइए। दोस्तों, ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ऐलान है और राज्य सरकारों का भी है। दोस्तों, इसी को चलते हुए अगर आपको किसी भी कोई भी काम में रुकावट आती है तो दोस्तों आप अपने ई मित्र वाले से दोस्तों बात करके आप पूरी कागज़ तैयार करा सकते हैं। दोस्तों, इसी के चलते हुए आप आज की video यहाँ तक है। दोस्तों, अगर इससे जुड़ी भी कोई भी जानकारी आएगी दोस्तों मैं आपको अगली video में ज़रूर बताऊंगा। दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी का बटन दबा दें। दोस्तों, video पसंद आया है तो लाइक कर लें, शेयर कर लें। दोस्तों, मिलूंगा मैं आपसे अगली video में ऐसी ही जानकारी लेके। दोस्तों, जब तक के लिए धन्यवाद।